हेलो बच्चों, आप सबका आपके अपने चैनल Govind Math Lectures में एक बार फिर से स्वागत है। तो प्रिय विद्यार्थियों, आज की इस क्लास में हम कक्षा छह और सात अंग्रेजी विषय की वर्कबुक 2023-24 के फॉर्मेटिव असेसमेंट नंबर 6 को सॉल्व करना सीखेंगे। बच्चों, आपकी वर्कबुक के कार्यपत्रक एक से लेकर 40 तक, यानी वर्कशीट नंबर एक से लेकर 40 तक सभी को मैंने बहुत अच्छे से सॉल्व करा दिया है। उनकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आप उन सभी क्लासेस को आराम से देख सकते हैं। देखो बच्चों, पहला प्रश्न है, tick the correct option for the following sentences. यहाँ पर हमारे सामने एक वाक्य दिया गया है, यहाँ पर कौन सी हेल्पिंग वर्ब आएगी वो आपको लिखनी है। द डॉक्टर खाली जगह coming to check are check on you in some time. तो बच्चों देखो यहाँ पर द डॉक्टर, द डॉक्टर क्या है बच्चों, एक वचन है, सिंगुलर है। क्या है बच्चों, एक वचन है, सिंगुलर। और यहाँ पर बच्चों देखो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ क्या दिया हुआ है, आईएनजी। तो बच्चों डॉक्टर एक वचन सिंगुलर होने के कारण यहाँ पर क्या आएगा, इज। ठीक है बच्चों, हमने पिछली क्लास में देखा था कि इज कब लगता है, आर कब लगता है, एम कब लगता है। तो यहाँ पर बच्चों डॉक्टर एक वचन है, इस वजह से क्या आएगा, इज आएगा। दूसरा, टिक द करेक्ट सेंटेंस, यहाँ पर हमें सही वाक्य को चुनना है। तो बच्चों देखो यू के साथ कभी भी वाज नहीं आता, ये गलत है। ही के साथ बच्चों कभी आर नहीं आता, ये भी गलत है। माय ब्रदर के साथ कभी भी आर नहीं आएगा, ये भी गलत है। तो सी इज अ केमिस्ट, ठीक है, यह वाक्य एकदम सही है कि वह क्या है, एक केमिस्ट है, यानी दवाई जो मेडिकल वाला होता है केमिस्ट, उसे बोलते हैं, मेडिकल वाले को बोलते हैं केमिस्ट। ठीक है, तो सी इज अ केमिस्ट। अगला बच्चों प्रश्न संख्या तीन, tick the sentence that will come at last in the sequence of heating a milk, यानी दूध को गर्म करने के दौरान कौन सा वाक्य सबसे लास्ट में आता है वो आपको टिक करना है। तो बच्चों जब हम दूध को गर्म करेंगे तो सबसे लास्ट में क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। तो इसका सही कथन है कथन नंबर दो, finally I turn off the gas, कि जब दूध पूर्ण रूप से गर्म हो जाएगा तो हम गैस को बंद कर देंगे। ये वाला जो कार्य है वो सबसे लास्ट में होगा। अगला बच्चों question number four, tick the correct question for the given sentence, यानी यहाँ पर हमें उत्तर दिया गया है और इसके लिए सही प्रश्न क्या होगा वो हमें चुनना है। देखो उत्तर क्या है, yes I am going to my uncle's village, हाँ मैं अपने चाचा के गांव जा रहा हूं। तो बच्चों यहाँ पर देखो क्या दिया हुआ है, एम। एम का मतलब है बच्चों ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस के हेल्पिंग वर्ब क्या होती है बच्चों, एम, इज और आर।
तो बच्चों ये उत्तर है कि हाँ मैं अपने चाचा के गांव जा रहा हूं। तो प्रश्न कैसे पूछा गया होगा कि क्या तुम अपने चाचा के गांव जा रहे हो? तो तुम के लिए हम क्या करेंगे, यू का उपयोग करेंगे और यू के साथ बच्चों क्या जुड़ता है, आर जुड़ता है। क्या जुड़ता है, आर। तो इसका प्रश्न होगा are you going to your uncle's village, यानी कि आपका जो ऑप्शन नंबर चार है ये बिल्कुल सही जवाब है कि क्या तुम अपने अंकल के गांव जा रहे हो। तो उत्तर होगा कि हाँ मैं अपने अंकल के गांव जा रहा हूं। ठीक है, आगे बच्चों देखो, read the given sentences and answer the questions five to eight. आपको दिए गए इस गद्यांश यानी पैसेज को अच्छे से पढ़ना है और फिर इस पर आधारित प्रश्नों के जवाब देने हैं। देखो बच्चों, today I am going to the book fair in Jaipur. आज मैं जयपुर के अंदर जो एक किताब का मेला आयोजित हो रहा है वहां पर जा रही हूं। ठीक है, it is very famous for the variety of books it showcases, यानी ये जो मेला है विभिन्न प्रकार की पुस्तकों के लिए प्रसिद्ध है। I am very excited, मैं बहुत ज्यादा उत्सुक हूँ। I am going with my mother, मैं अपनी माता के साथ जा रहा हूँ। I will buy there three story books and two books on history. वहां पर मैं क्या करूंगा, दो कहानी की, तीन तो कहानी की पुस्तकें और दो इतिहास की पुस्तकें खरीदूंगा। ठीक है, I love reading story books, मैं कहानी वाली पुस्तकें बहुत ज्यादा पस-, पढ़ना पसंद करता हूं, because I get to meet so many new people through them, क्योंकि मैं उन कहानी वाली बुक के जरिए कई सारे नए लोगों के साथ मिल पाता हूं। यानी कहानी के अंदर जो अलग-अलग पात्र होते हैं उनके साथ मैं क्या होता हूं, मिल पाता हूं। My favourite story book is the cloud eater. मेरी जो सबसे फेवरेट जो स्टोरी बुक है, कहानी की पुस्तक है, उसका नाम है the cloud eater. My grandmother tells me stories every night and she says, Lalita, I want you to grow up and tell this stories to more people. मेरी दादा जो दादी माँ है वो मुझे रोज इस तरह की कहानियां रात के अंदर बताया करती है और कहती है कि Lalita, I want you to grow up, कि तुम जब बड़ी हो तो इसी प्रकार की कहानियां दूसरे लोगों को भी बताया करो। ठीक है, अब देखो बच्चों प्रश्न क्या है, where is the book fair going to be held, यानी जो पुस्तक मेला है वो कहां पर आयोजित हो रहा है। बच्चों हम कहेंगे इन जयपुर। कहां पर आयोजित हो रहा है, जयपुर के अंदर आयोजित हो रहा है। अगला, who is telling this information to you, तुम्हें ये जानकारी कौन बताएगा। तो कौन बताने का काम कर रहा है, ललिता, क्योंकि उसकी दादी माँ ने ललिता को कहा था कि जब तुम बड़ी हो जाओगी तो इस प्रकार की जो कहानियों के बारे में जो पुस्तकें हैं या जो बातें हैं वो दूसरे लोगों को बताओगी। तो हमें कौन बता रहा है, ललिता। अगला, what kind of books the girl will buy, इस कहानी के अंदर जो लड़की है उसने किस प्रकार की किताबें खरीदी है। तो बच्चों उसने स्टोरी बुक्स और हिस्ट्री की बुक्स खरीदी है। कौन सी बुक्स खरीदी है, story books and history books.
Story books and history books. अगला, write four sentences on the given picture. इस चित्र पर आपको चार वाक्यों का बच्चों निर्माण करना है। तो देखो बच्चों हम क्या लिख सकते हैं, तो पहला लिख सकते हैं कि ये चित्र किसका है, बस स्टैंड का। तो हम कहेंगे this is a bus stand, this is a bus stand. ठीक है, दूसरा वाक्य हम लिख सकते हैं कि ये बस कहाँ जा रही है, समझ लीजिए बस सिरोही जा रही है। तो the bus, the bus is going towards, is going towards Sirohi, ये सिरोही की तरफ बस जा रही है। ठीक है, अगला बच्चों हम क्या लिख सकते हैं कि lots of seller are there, यहाँ पर बहुत सारे विक्रेता हैं, lots of seller are there, यहाँ पर बहुत सारे क्या है, विक्रेता है जो अलग-अलग तरह का सामान बेच रहे हैं। और हम क्या लिख सकते हैं बच्चों कि people are waiting for bus, people are waiting for bus, कि जो लोग हैं वो अपनी बस के लिए क्या कर रहे हैं, सभी अपनी अपनी बसों के लिए इंतजार कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, तो इस तरह हमने आपके फॉर्मेटिव असेसमेंट नंबर 6 के सभी प्रश्नों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिए हैं। उम्मीद करता हूं सभी प्रश्नों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। यदि आपको मेरी क्लास और मेहनत पसंद आई है तो बच्चों लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।